Hello and welcome to the channel online अधिकारी। मेरा नाम है Saurabh YADAV और आज यहाँ पर हम लोग शुरू कर रहे हैं geography के 10 क्वेश्चन की सीरीज चलाएंगे। कम से कम 6-7 लेक्चर होंगे और पूरे तरीके से उत्तर प्रदेश पीसीएस में जो क्वेश्चन geography के पूछे गए हैं उसका हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करेंगे और महत्वपूर्ण क्वेश्चन का डिस्कशन करेंगे, ठीक है। इसके अलावा 6-7 लेक्चर के बाद एक लेक्चर घटना चक्र से हम वहाँ से फोटो लेकर बनाएंगे जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन geography के पूछे गए हैं UPSC में और किसी भी एग्जाम में पूछे गए हैं, तो एक दो लेक्चर वो होगा। बाकी संविधान का जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे UPPCS समीक्षा अधिकारी में पूछे गए थे, वो लेक्चर आपको प्रीवियस ईयर वाले दिए जा चुके हैं। प्रीवियस ईयर वाले क्वेश्चन जो दिए गए हैं, मतलब लेक्चर जो दिया गया है उसको ज़रूर देखिए, बहुत सी चीज़ें वहाँ से आपकी क्लियर होती हैं। यहाँ तक कि पिछली बार तो क्वेश्चन कई ठो सीधे सीधे वहीं से आ गए थे संविधान वगैरह के। तो चलिए भूगोल का हम लोग शुरू करते हैं। बाकी आप लोग Saurabh Official Telegram को ज्वाइन कर लीजिए, रेगुलर क्विज में पार्टिसिपेट करिए, ठीक है। बाकी चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब अपने हिसाब से कर लिया करिए। और पिछला जो लेक्चर हुआ था उसमें कुछ लोगों के कमेंट आए थे, हम उसको कमेंट को देखते हैं। एक सेकेंड रुकिएगा आप लोग। तो राजमणि राय जी ने कमेंट किया है, अफरोज इतरात ने कमेंट किया, लक्ष्य गुप्ता ने कमेंट किया है। लक्ष्य गुप्ता और अफरोज इतरात और राजमणि राय ने जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं सबका उन लोगों ने आंसर दिया है। तो इन तीन लोगों ने पिछले लेक्चर में कमेंट किया था जो संविधान वाला लेक्चर हुआ था। आप भी कमेंट करिए, कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो आपका नाम यहाँ पर लिया जाएगा और नेक्स्ट लेक्चर में तो हम सही तरीके से आपका पूरा फोटो लगाएंगे इस पर। अभी हमारा स्लाइड एडिट नहीं हो पा रहा है, तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। ब्राज़ील में विशाल कहवा बागानों को कहा जाता है। कई बार एक क्वेश्चन पूछा गया है, यूपी ट्रिपल एस सी का कोई एग्जाम होगा जैसे लेखपाल वगैरह होने वाला है तो आप लोग तो दे ही रहे होंगे, तो यूपी ट्रिपल एस सी के एग्जाम में ये सब चीज़ें पूछी जा सकती हैं, तो पूछी जाती भी हैं। तो चलिए देखते हैं। ब्राज़ील में विशाल कहवा बागानों को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? फजेंडा कहा जाता है, फजेंडा कहा जाता है। ब्राज़ील में विशाल कहवा बागानों को फजेंडा कहा जाता है। ब्राज़ील विश्व का सबसे बड़ा कॉफ़ी कहवा उत्पादक है। विश्व में सर्वाधिक कहवा उत्पादन के कारण ब्राजील को विश्व का कहवा पात्र कहा जाता है। यह कहवा का सबसे बड़ा निर्यातक देश भी है। ब्राजील के साओ पोलो व उसके पृष्ठ प्रदेशों में कहवे का सर्वाधिक उत्पादन किया जाता है। ब्राजील का सैंटोस बंदरगाह काफ़ी बंदरगाह के नाम से जाना जाता है। सैंटोस बंदरगाह काफ़ी बंदरगाह के नाम से जाना जाता है। ध्यातव्य है कि कोलंबिया में कहवा के बागानों को फिंका कहते हैं, फिंका कहते हैं। कोलंबिया में कहवा के बागानों को फिंका कहा जाता है, फिंका याद रखिएगा, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आप लोग कमेंट करिए कोलंबिया की राजधानी क्या है, उसको आप लोग कमेंट करिएगा। उसके अलावा आप कमेंट करिए कि भारत में किस राज्य में, कौन से राज्य में कॉफ़ी का उत्पादन किया जाता है और भारत कौन से नंबर पे है कॉफ़ी उत्पादन में, ठीक है, विश्व में कौन से नंबर पे है और भारत के किस किस राज्यों में कॉफ़ी का उत्पादन किया जाता है। टॉप टू थ्री राज्यों का नाम बताइएगा आप लोग, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित पहाड़ी जातियों का पश्चिम से पूर्व सही क्रम पहचानिए। पश्चिम से पूर्व, इधर पूरब होता है, पूर्व होता है, इधर पश्चिम होता है, तो पश्चिम से पूर्व की तरफ ये क्वेश्चन देखिए, मेघालय में जो जनजातियां पाई जाती हैं वहाँ पर उन्हीं के नाम पर हिल भी है।
तो गारो, खासी, जयंतिया, नागा, तो पहले गारो आती है, ठीक है, फिर उसके बाद खासी आती है, फिर उसके बाद जयंतिया आती है, फिर उसके बाद नागा हिल्स आ, आ जाती है नागालैंड में। पहले पेन चेंज करते हैं, वाइट लेते हैं। पहाड़ियों के पश्चिम से पूर्व की ओर क्रमानुसार मेघालय राज्य के पठार क्षेत्र के पश्चिमी भाग में गारो, मध्य भाग में खासी और पूर्व भाग में जयंतिया पाई जाती है। मेघालय के पूर्व में नागालैंड में स्थित नागा पहाड़ी पर नागा जाति पाई जाती है। नागा पहाड़ी पर कौन सी जातियां पाई जाती हैं? नागा जाति पाई जाती है, याद रखिएगा। गारो, खासी, जयंतिया, नागा। यहाँ मैप में देखिए, आपको दिखेगा मेघालय में, ये देखिए गारो, ये देखिए खासी, ये देखिए जयंतिया, इधर नागा हिल्स वगैरह है, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर देखिए आपको मिकीर दिख रही, डफला दिख रही, मीरी दिख रही, अबोर, ठीक है। तो D M A M Mikir hills तो आसाम में है, ये याद रखिएगा, आसाम में है ना मिकिर हिल। या फिर आप सर्च करके बताइएगा मिकिर हिल्स किस राज्य में है, ये ज़रूर सर्च करिएगा। डफला, मीरी, अबोर, मिसमी, डी एम ए एम, ठीक है, डी एम ए एम, ऐसे ऐसे अगर पूछा जाए कि पश्चिम से पूर्व तक, पूर्व तो ये D M A M, Dafla, Miri, Abor, Mishmi. और वैसे यहाँ पर हम देखते हैं यहाँ उत्तर भारत में तो Karakoram, Ladakh, Zanskar, north to south, फिर उसके बाद ग्रेट हिमालय, मिडल हिमालय, फिर उसके बाद लेसर हिमालय, तीनों हिमालय की बात हो जाती है, नीचे शिवालिक हो जाता है। यानी ये काराकोरम, लद्दाख, जास्कर जो आते हैं किसके अंतर्गत आते हैं? ट्रांस हिमालय के अंतर्गत आते हैं। Karakoram, Ladakh, Zanskar, great Himalaya, Pir Panjal, Shivalik, north to south, ऐसे होता है ना। ओके, ये सब चीज़ें याद रखिएगा। और भारत के भूगोल का जो लेक्चर आपको दिया गया है उसमें ये पूरे तरीके से बेहतर तरीके से कंप्लीट किया गया है, उसको देख लीजिएगा, ज़रूर देख लीजिएगा। कर्क रेखा निम्नलिखित में से किन राज्यों से होकर गुजरती है? नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। भारत के आठ राज्यों से कर्क रेखा होकर गुजरती है: गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, मिजोरम और त्रिपुरा। पश्चिम बंगाल के बाद त्रिपुरा, फिर मिजोरम, ठीक है। तो one two four, one two four Uttar Pradesh से होकर नहीं जाती है। लेकिन अगर हम जो हमारा मानक समय रेखा, मानक समय की अगर हम बात करते हैं तो मानक समय कितना है? साढ़े पाँच जी एम टी है, जो भारत के पांच राज्यों से होकर जाता है, जिसको मिर्ज़ापुर और कहीं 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 मिर्ज़ापुर भी उत्तर प्रदेश के ज़िले की बात की जाती है और इलाहाबाद के नैनी की भी बात की जाती है, इलाहाबाद यानी प्रयागराज के नैनी की बात। वो पांच राज्यों से होकर जाती है, जैसे you Umkoa, Umkoa, UP, MP, Chhattisgarh, Orissa, Andhra. अब आपके लिए क्वेश्चन है कि ये प्राइम मेरिडियन वाली जो रेखा है, जो हमारा मानक समय रेखा साढ़े पाँच जी एम टी है, ग्रीनविच मीन टाइम है, और कर्क रेखा भारत के किस राज्य में एक दूसरे को कट करते हैं? ये कमेंट करिएगा आप लोग कि किस राज्य में एक दूसरे को कट करते हैं। ठीक, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस देश समूह की सीमा इजराइल से लगी हुई है? किस देश समूह की सीमा इजराइल से लगी हुई है? तो ये रहा इजराइल। यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा था कि यहाँ पर मिडल ईस्ट की कंट्री से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा कि कौन सा देश है जिसका जो है कि भूमध्य सागर में तट नहीं लगता है, मेडिटेरेनियन सी में तट नहीं लगता, तो उसमें जॉर्डन सही था आंसर।
अब यहाँ पर पूछा है क्वेश्चन, ये यूपी पीसीएस में पूछा गया है, तो इजराइल के साथ किस देश की सीमा लगी हुई है? लेबनान आपको दिख रहा है ऊपर, इधर आपको सीरिया दिख रहा है, इधर जॉर्डन दिख रहा है, इधर इजिप्ट यानी मिस्र दिख रहा है। लेबनान, सीरिया, जॉर्डन, मिस्र, और ये सब देश नहीं टच हैं इजराइल के साथ, तो ये याद रखिएगा, पूछा जा सकता है यूपी पीसीएस में भी और यूपीएससी में भी पूछा जा सकता है। और अभी अभी बिहार पीसीएस जो पेपर कैंसिल हो गया उसमें भी एक क्वेश्चन पूछा गया, इसी प्रकार से क्वेश्चन एक पूछा गया था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते, निम्नलिखित युग्मों में कौन सुमेलित नहीं है? ये है राजधानियों से रिलेटेड क्वेश्चन। राजधानियां 2020 तक लगातार एक क्वेश्चन यूपी पीसीएस पूछता रहा है। 2021 के पेपर में कोई राजधानी नहीं पूछी गई, लेकिन दिवस के क्वेश्चन को बढ़ा दिया गया था। दिवस से तीन क्वेश्चन पूछे गए थे और दिवस का एक लेक्चर आपको दिया जाएगा जिसमें पूरे तरीके से थीम वगैरह, अभी कुछ और दिवस हो जाएँ तो उसको हम एक लेक्चर लेकर आपके सामने उपस्थित हो जाएंगे, ठीक है। तो राजधानियाँ देख भी लीजिए, क्या पता इस बार पूछ लें। तो यहाँ पर दिया है कि कौन सुमेलित नहीं है। मालदीव की राजधानी मालाबो नहीं है, मालदीव की राजधानी है माले, मालदीव की राजधानी है माले। गिनी की बिसाऊ, ताइवान की ताइपेई, निकारागुआ की मानागुआ। मालदीव की राजधानी मालाबो नहीं बल्कि माले है। मालदीव हिंद महासागर में स्थित एक द्वीपीय देश है जिसकी राजधा-, राजभाषा मालदीवियन धिवेही है तथा मुद्रा रुफिया है, मुद्रा रुफिया है। ओके, निम्नलिखित लोहा एवं इस्पात कारखानों में से कौन कच्चे माल क्षेत्र के समीप नहीं है? कच्चे माल के क्षेत्र के समीप नहीं है तो यहाँ पर दुर्गापुर हो जाएगा, जबकि जमशेदपुर, राउरकेला और सलेम कच्चे माल क्षेत्र के समीप हैं। अब यहाँ पर देखिए क्या है कि कच्चे माल क्षेत्र के समीप दुर्गापुर पश्चिम बंगाल स्थित नहीं है। लोहा एवं इस्पात कारखाना, अब एक चीज़ यहाँ पर और याद रख लीजिए कि लोहा और इस्पात के कारखाने कहाँ कहाँ पर हैं? जमशेदपुर में है, राउरकेला में है, दुर्गापुर में है, सलेम में है, है ना। दुर्गापुर एकमात्र ऐसा है जहाँ पर कच्चे माल नहीं पाए जाते हैं, दूर से लाकर वहाँ पर कारखाना लगाया गया है। तो दुर्गापुर पश्चिम बंगाल में स्थित है, ये भी याद रखिए। लोहा एवं इस्पात उद्योग में लौह अयस्क, कोयला, मैंगनीज, चूना पत्थर, क्रोमाइट आदि का कच्चे माल के रूप में तथा कोयला मुख्य ईंधन के रूप में प्रयोग किया जाता है। जमशेदपुर है झारखंड में, राउरकेला उड़ीसा में है, सलेम तमिलनाडु के आसपास सभी में कच्चे माल उपलब्ध है, लेकिन दुर्गापुर के आसपास ईंधन कोयला तो उपलब्ध है परंतु कच्चे माल की आवश्यकता नहीं है। स्टील वगैरह की बात करते हैं तो उसमें यूज होता है आयरन, क्रोमियम, मैग्नीशियम और कार्बन, कार्बन यूज होता है, ठीक है। तो कौन सा ऐसा देश है जो क्रोमियम का सबसे ज़्यादा उत्पादन करता है, उसके पास भंडार भी है शायद, सर्च करिएगा क्रोमियम का, क्रोमियम का, ठीक है, क्रोमियम का, ओके, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नंबर सेवन क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी चट्टान प्रणाली भारत में नवीनतम है? ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, यूपीएससी ने सीएपीएफ के एग्जाम में कई बार इस क्वेश्चन को पूछा, यूपीपीसीएस ने एक आध बार क्वेश्चन पूछा, आने वाले समय में फिर पूछा जाएगा, यहाँ से स्टेटमेंट बनेंगे, ठीक है। और इसको हम जब भारत का भूगोल पढ़ाए हैं तो उसमें हमने बेहतर तरीके से बताया है। डेढ़ घंटे दो घंटे का जो लेक्चर है सम्पूर्ण भारत का भूगोल एक ही लेक्चर में, उसको जाकर देख लीजिए। तो यहाँ पर हमने ट्रिक बताई थी कि अर्ध कवि, अर्ध कवि, सी यू वी आई, ऐसे याद रखिए, अर्ध कवि। ए आर से हो जाएगा आपका आर्कियन और डी एच से आपका धारवाड़, यानी सबसे पुरानी चट्टानें आर्कियन क्रम की हैं, फिर उसके बाद धारवाड़ हैं, फिर उसके बाद कुडप्पा है, फिर उसके बाद विंध्या है। अर्ध कवि, अर्ध कवि, आर्कियन, धारवाड़, कुडप्पा और विंध्या, विंध्य, ठीक है। तो आप देख रहे हैं कि आर्कियन सबसे पुरानी है, धारवाड़ उसके बाद है, ठीक है, फिर उसके बाद कुडप्पा है, फिर उसके बाद विंध्या है, विंध्यन क्रम की चट्टान। गोंडवाना सबसे बाद की है, नवीनतम चट्टान गोंडवाना जो है कि सबसे बाद की है, ठीक है, याद हो गया आपको। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत के पश्चिमी तटीय मैदान के उत्तरी भाग को जिस अन्य नाम से जाना जाता वह है, पश्चिमी तटीय मैदान के उत्तरी भाग को, पश्चिमी तटीय, पश्चिम में जो है उसके उत्तरी भाग को किस नाम से जाना जाता है, तो कोंकण तट के नाम से जाना जाता है। यहाँ से क्वेश्चन 2019 तक यूपीपीसीएस खूब पूछा करता था। यूपीपीसीएस हो गया, समीक्षा अधिकारी हो गया, मतलब लोक सेवा आयोग के एकदम से बेहतर क्वेश्चन में ये सब आते थे और पूछे जा सकते हैं, फिर पूछे जाएंगे। अब लेवल बढ़ा के एक एक स्टेटमेंट, दो स्टेटमेंट रख के पूछा जा सकता है। तो क्या है भैया, देखते हैं। पश्चिमी तटीय मैदान का विस्तार गुजरात से कन्याकुमारी या के कमोरिन या कुमारी अंतरीप तक है, जिसको निम्नलिखित भागों में बांटा जाता है। बहुत ध्यान से सुनिएगा। गुजरात का तटीय मैदान कच्छ और कटियावाड़, सौराष्ट्र के तटीय मैदान, मुंबई महाराष्ट्र से गोवा के कोंकण तट, गोवा से मंगलौर तक कन्नड़ तट, मंगलौर से कन्याकुमारी तक मालाबार तट। यानी मुंबई यानी गुजरात के तटीय मैदान से लेकर कोंकण ये यहाँ तक, मुंबई महाराष्ट्र से गोवा तक, ये पूरे जो हैं क्षेत्र, गुजरात से मुंबई महाराष्ट्र से गोवा तक कोंकण तट है। गोवा से मंगलौर जब कर्नाटक तक जाते हैं तो उसको कहते हैं कौन सा तट, कन्नड़ या कर्नाटक, कर्नाटक तट। फिर उसके बाद मंगलौर से कन्याकुमारी तक मालाबार तट। तीनों याद रखिएगा, तीनों याद रखिएगा। सबसे पहला कौन सा है, कोंकण, उसके बाद कौन सा है, कोंकण के बाद कौन सा है, कन्नड़, कन्नड़ है, फिर उसके बाद मालाबार है, ठीक है, मालाबार तट है। तो Konkan, Kannada, Malabar, north to south है, याद रखिएगा। ओके, पेन बदलते हैं, पेन आज कलर मैच नहीं कर पा रहा, ये येलो इसी में छिप जा रहा है और ये रखते हैं। चलिए, और पूर्वी तटीय मैदानों की अगर हम बात करते हैं, पूर्वी तटीय मैदानों में, पूर्वी तटीय मैदानों में देखिए, पूर्वी तटीय मैदान का विस्तार हुगली नदी के मुहाने से कन्याकुमारी तक है, है ना। उत्कल तट कहा जाता है उड़ीसा में, ठीक है। उसके नीचे जब आते हैं गोदावरी और कृष्णा नदी के बीच के भाग को उत्तरी सरकार तट कहते हैं। तमिलनाडु का तटीय मैदान कोरोमंडल के नाम से जाना जाता है। तो तमिलनाडु का तटीय मैदान कोरोमंडल, गोदावरी और कृष्णा नदी के बीच का भाग उत्तरी सरकार, नॉर्दर्न सरकार बोला जाता है, नॉर्दर्न सरकार, और उत्कल तट उड़ीसा में बोला जाता है, ठीक है। और हम लोग पश्चिमी तट की बात की है तो पश्चिमी सबसे ऊपर जो है कि कोंकण तट है, फिर उसके नीचे आया है तो कन्नड़ तट है, फिर उसके बाद कौन सा तट है, मालाबार तट है, इसके नाम है। ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यहाँ पर पूरा कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन नंबर नौ यहाँ पर है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात टुगेला जलप्रपात नहीं है, एंजल वेनेजुएला के दक्षिणी भाग में स्थित है। यह सबसे ऊंचा जलप्रपात है, यह कैरानी नदी की सहायक नदी चुरून पर अवस्थित है। यह भी याद रखिएगा, कैरानी नदी की सहायक नदी चुरून पर स्थित है, ठीक है। टुगेला प्रपात दक्षिण अफ्रीका में स्थित दूसरा सबसे ऊंचा जलप्रपात है, ठीक है, याद रखिएगा। एंजल फॉल जो वेनेजुएला, वेनेजुएला की राजधानी क्या है, कमेंट करिएगा। वेनेजुएला के दक्षिण पूर्वी भाग में स्थित है, कैरानी नदी की सहायक नदी चुरून पर अवस्थित है, ओके। विश्व की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील, ताजे जल की झील है सुपीरियर झील, सुपीरियर झील, ताजे पानी की झील, सबसे बड़ी फ्रेश वाटर की झील जो है सुपीरियर झील है। विश्व की सबसे ऊंची नौका गम्य झील, नाव चल सकती है तो टिटिकाका झील पेरू और बोलिविया के बॉर्डर पर है, पेरू और बोलिविया के बॉर्डर पर है। बोलिविया की राजधानी क्या है, कमेंट करिएगा। पेरू और बोलिविया के बॉर्डर पर है टिटिकाका झील। विश्व की दूसरी सबसे गहरी झील टंगानिका झील, टंगानिका झील, टंगानिका झील। अब यहाँ पर हमने ट्रिक के द्वारा जो ट्रिक वाले लेक्चर थे उसमें बताया है कि टंगानिका झील कौन कौन से देशों के साथ बॉर्डर साझा करती है, कौन कौन से देश का तट जो है टंगानिका झील के किनारे पर है। तो कमेंट करिएगा कौन कौन से देश हैं टंगानिका झील के आसपास, ठीक है। तो विश्व की दूसरी सबसे गहरी झील टंगानिका झील, विश्व की सबसे ऊंची नौकागम्य झील टिटिकाका झील, विश्व की सबसे बड़ी ताजे जल की झील सुपीरियर झील, विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात टुगेला जलप्रपात जो वहाँ सॉरी टुगेला नहीं है, विश्व का विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात एंजल फॉल है जो कहाँ पर है, कैरानी नदी की सहायक नदी चुरून पर है, वेनेजुएला में है। और दक्षिण अफ्रीका का यह जलप्रपात है टुगेला जलप्रपात, दूसरा सबसे ऊंचा जलप्रपात है, ठीक है। आगे क्वेश्चन नंबर दस, यहाँ पर लिखा गया है कि मणिकरण, यहाँ पर गर्म जल स्रोत है उसकी अवस्थिति। क्वेश्चन पूछा गया था, समीक्षा अधिकारी के पेपर में क्वेश्चन पूछा गया था, यूपी पीसीएस पूछा करता था। यूपी पीसीएस क्या करता है कि कई क्वेश्चन रिपीट करता है, तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है, कौन सा है जो सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर ज्वालामुखी है जम्मू एवं कश्मीर में, ज्वालामुखी नाम नहीं है जम्मू कश्मीर में। अनहोनी मध्य प्रदेश में, तप्त पानी उड़ीसा में है, मणिकरण हिमाचल में है। ये गर्म जल स्रोत हैं। तो मणिकरण हिमाचल प्रदेश में है, मणिकरण हिमाचल में, अनहोनी मध्य प्रदेश में है, तप्त पानी ठीक है उड़ीसा में है, ये गर्म जल स्रोत हैं। दिए गए विकल्पों में बी सही नहीं है। ज्वालामुखी गर्म जल स्रोत हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिले में स्थित है। ज्वालामुखी नाम से गर्म जल स्रोत जो भी है वो भी हिमाचल प्रदेश में अवस्थित है। यानी कि मणिकरण हिमाचल प्रदेश में, ज्वालामुखी हिमाचल प्रदेश में, अनहोनी मध्य प्रदेश में, तप्त पानी उड़ीसा में है, ठीक है। तो ये महत्वपूर्ण दस क्वेश्चन थे geography से, ठीक है। जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उसको आंसर करिए। बाकी अगला लेक्चर, अब रेगुलर दो लेक्चर ऐसे रहेंगे। बाकी सुबह शाम आपका वो महाद्वीप वाली सीरीज चल रही चल रही है, तीन महाद्वीप हो चुके हैं, चार और बचे हैं, वो भी कंप्लीट हो जाएंगे, कल परसों तक कंप्लीट हो जाएंगे, फिर अगला शुरू किया जाएगा। हाँ, सी सेट जल्द ही शुरू होने वाला है, हो सकता है हम आपको पोल करवाएं सी सेट से रिलेटेड। सी सेट में हम सब चीज़ें नहीं पढ़ाएंगे, सी सेट में हम पढ़ाएंगे आपको जैसे मैथ वगैरह पढ़ाएंगे तो बहुत समय लग जाएगा और उतना समय है नहीं, मैथ के जो क्वेश्चंस हैं उसको हम सॉल्व कराएंगे बेहतर तरीके से, और उसको भी आप सही तरीके से सॉल्व कर सक कर लेते हैं तब भी आप अच्छा कर लेंगे मैथ में। उसके अलावा संप्रेषण के सेक्शन को हम बेहतर तरीके से पढ़ाएंगे भी, उसके क्वेश्चन भी कराएंगे। संप्रेषण हो गया, अंतर वैयक्तिक कौशल वगैरह हो गए, ये सब हम बेहतर तरीके से पढ़ाएंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में। Saurabh Official Telegram को ज्वाइन करिए, रेगुलर क्विज में पार्टिसिपेट करिए और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद।